हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल d2r study में। आज मैं दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों गति के बारे में। दोस्तों गति क्या है, ये कितने प्रकार होते हैं, उन सारे प्रकार का क्या क्या उदाहरण होता है, इसे जरूरी सारी बात बताऊंगा दोस्तों। तो इसके क्लियर करना है मोशन को दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा दोस्तों। वीडियो चलो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि कोई वीडियो सीखे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। तो let's start this video. तो हमारा खास टॉपिक क्या है दोस्तों, मोशन। मोशन से जितना सवाल आएगा सारे क्वेश्चनों को हम लोग इस वीडियो में सोल्व करेंगे, ठीक है। मोशन से कैसे हम लोग को सवाल कंप्लीट में आएगा, मोशन क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, सबका क्या Example होता है, सारी चीजों को देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मोशन को समझिए क्या होता है। देखिए मोशन गति का मतलब समझिए। देखिए हम लोग गति देखिए, मान लीजिए तो कोई वस्तु देखिए गति कब पता चलता है दोस्तों, किसी वस्तु के सापेक्ष हम लोग पता करते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों किस समय के साथ कोई वस्तु का पोजीशन बदल गया तो दोस्तों वह गति में रहेगा। जैसे देखिए मैं दोस्तों मैं ही यहाँ पे खड़ी हूँ दोस्तों, मान लीजिए कोई समय हुआ पाँच सेकंड छः सेकंड, फिर भी मैं दोस्तों यहीं पे हूँ, तो मुझे चूंकि मेरा पोजीशन नहीं बदल रहा है तो, तो मैं ये विराम में रहूंगा। लेकिन दोस्तों वही मैं यहाँ से यहाँ से आ जा रहा हूँ, फिर ऐसे जा रहा हूँ, तो इसके क्या अर्थ नहीं कर रहा है कि मैंने मैं समय के साथ अपना पोजीशन को बदल रहा हूँ, यानी स्थिति बदल रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो स्थिति बदलता है ना समय के साथ, वही गति की अवस्था में कहलाता है। तो आपसे कोई सवाल पूछ देगा कि गति किसे कहते हैं, बोलिए क्या कि यदि कोई वस्तु की स्थिति समय के साथ परिवर्तन होती है तो वह वस्तु गति की अवस्था में कहलाती है, वही गति का। जैसे मान लीजिए कोई रेलगाड़ी है तो समय के साथ रेलगाड़ी मान लीजिए इस स्टेशन पर होगा, कुछ समय के बाद वहां गया होगा, फिर गया होगा, यानी वो जा रहा है आगे, यानी उसका पोजीशन बदला रहा है, तो वो गति में होता है, ठीक है। और कोई जस का तस वहीं जैसे बोर्ड हमारा देखिए है जस का तस सही है, यानी कि विराम है, इसका पोजीशन नहीं बदला तो गति में नहीं है, तो वही गति का मतलब होता है। तो जो पहले गति लिखेंगे, गति का मैं बहुत सारा Example आएगा प्रकार, इसमें बहुत सारा सरल रेखीय गति, आवर्त गति, घूर्णन गति, वृत्तीय गति, एक विमीय गति, द्विविमीय गति, त्रिविमीय, घूर्णन गति, सारी गति को परिभाषा बताऊंगा, उसके Example बताऊंगा, ठीक है। तो बस वीडियो को अंदर देखते रहिएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों गति का हम लोग परिभाषा लिखते हैं पहले, ठीक है, कि गति आखिर क्या है, कोई पूछेगा तो बता देना है ना। तो गति का पहले मोशन, मोशन का पहले परिभाषा को समझिए क्या होता है, ठीक है। मोशन देखिए मतलब समय के साथ जिसका पोजीशन बदलाएगा वो वस्तु गति में रहेगा, ये बात कान को सुन लीजिए, ठीक है। तो गति का परिभाषा से कोई पूछे तो क्या बताना है, देखिए क्या लिखेंगे, जब कोई वस्तु, क्या बोलिएगा, जब कोई वस्तु की स्थिति, स्थिति मतलब पोजीशन, जब कोई वस्तु की स्थिति समय के साथ, कोई समय रहेगा, समय के साथ परिवर्तन यानी कि चेंज बदलते रहता है, परिवर्तन होती है, तो वह वस्तु क्या दोस्तों कहलाता है, गति में कहलाता है, ठीक है। तो वह वस्तु गति की अवस्था में कहलाती है। अब देखिए गति कैसे बहुत सारा अलग अलग रहेगा, वस्तु गति की अवस्था में कहलाती है, अब भाई पोजीशन तो अलग बदलेगा करेगा तो गति रहेगा। गति भाई कितने टाइप के रहेंगे अब ये हमको समझना है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला दोस्तों हमारा जो टाइप आएगा ना गति में, वो दोस्तों आएगा सरल रेखीय गति। सरल रेखीय गति याद रखिएगा। अब इसका Example देखिए क्या होगा। देखिए सबसे पहले हमारा क्या जाएगा दोस्तों, सरल रेखीय गति, इसको समझिएगा। सारा गति का जो टाइप है दोस्तों मोशन, सब मोशन को बता दूंगा आपको क्या क्या होता है। देखिए तो सरल देखिए तो इसको देखिए कोई अधिकांश में बताऊं ना तो गति का परिभाषा याद करने के लिए दोस्तों टाइप में उसको पहले वर्ड को पकड़िएगा। तो इस वर्ड को पकड़िए तो सरल रेखीय गति, सरल मतलब जानते होंगे स्ट्रेट लाइन, हम सीधा, और रेखीय मतलब रेखा, यानी रेखा टेढ़ा तो वक्र होता नहीं, सोझा होता ना सीधा, और गति यानी कि समय के साथ उसका पोजीशन बदलाएगा। तो, तो सरल रेखीय गति से जब कोई परिभाषा पूछे तो क्या बताना, जब कोई दोस्तों कण, जब कोई कण या वस्तु भी बोल सकते हैं, तो दोस्तों जब कोई वस्तु या कण की गति सरल रेखे, सरल रेखा पर होती है तो वस्तु को हम लोग क्या बोलते हैं, सरल रेखीय गति। गति जैसे मान लीजिए कोई वस्तु देखिए, मान लीजिए सीधा जा रहा है एकदम लाइन पर, एकदम सीधा जैसे एकदम ऐसे जा रहा है, तो वो दोस्तों सीधा जा रहा है ना, तो वो वस्तु की गति सरल रेखीय गति होगा। जैसे आप ही रोड पर चलते हैं तो हम सीधा चलते हैं, ठीक, तो वो आपका सरल रेखीय गति हो जाएगा, ठीक है। जैसे कोई बच्चा ढालू से नीचे गिरता रहता है तो भी आपको सरल रेखीय गति हो जाएगा। तो बोल सकते हैं जब कोई वस्तु की गति सरल रेखीय होती है तो वस्तु की गति क्या कहते हैं, सरल रेखीय गति होती है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हमारा देखिए इसमें सबसे दोस्तों फर्स्ट में दोस्तों क्या जाएगा, सरल रेखीय गति। देखिए सरल रेखीय गति तो इसका परिभाषा कैसे याद करेंगे, देखिए दोस्तों सरल मतलब सीधा होता है, रेखीय मतलब रेखा और गति यानी कि समय के साथ परिवर्तन बदलाएगा उसका पोजीशन। तो इसका जो परिभाषा पूछा जाएगा सरल रेखीय गति क्या है, तो क्या बताएगा दोस्तों, देखिए जब कोई दोस्तों वस्तु की गति ना, तो जब कोई वस्तु मान लीजिए सरल रेखा पर गतिमान है, यानी सरल रेखा पर स्ट्रेट लाइन पर गति कर रहा है, तो वस्तु की गति सरल रेखीय होती है। जैसे मान आप रोड पर चलते हैं सीधा, ठीक है, आप साइकिल चलाते हैं रोड पर सीधा, तो सरल रेखीय गति हो गया। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा ढालू से गिरता है, यानी कि ढलान से नीचे गिर रहा होगा, खसा करा होगा, तो भी सरल रेखीय गति हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग सरल रेखीय गति पर भाषा लिखेंगे, ठीक है। तो ये कोई है नहीं सरल रेखीय नहीं कि सरल रेखा पर गतिमान होगा, तो इसका हमारा ये हो जाएगा परिभाषा, ठीक है। तो क्या बोलेंगे दोस्तों, जब कोई वस्तु या कण सरल रेखा पर गतिमान हो, गतिमान हो तो वस्तु की गति सरल रेखीय गति कहलाती है, ठीक है, सरल रेखीय गति कहलाती है, यानी कि वस्तु हमेशा सरल रेखा पर ही चलेगा। अब दोस्तों इसका Example हमारा कौन कौन सा आ जाएगा, देखिए Example में।
देखिए दोस्तों ये हमारा इस पर एक आ जाएगा दोस्तों, ढालू पर सरकता हुआ बालक, ढालू पर सरकता हुआ बालक, आप लोग देखेंगे, आप भी इसे करते होंगे। ये जो गति होता है सरल रेखा एकदम नीचे, एकदम डायरेक्टली एकदम नीचे आता है, एकदम एकदम सरल रेखा पर, वो टेढ़ा मेढ़ा उसको नहीं रहता है ना, तो वृत्ताकार हो जाता है, ठीक है, नहीं किसी पर दोलन करता है, तो सरल रेखीय गति का Example है। ऐसे कोई प्रश्न पूछे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में या कोई एग्जाम दे रहे हो वहाँ पे कि ढालू पर सरकता हुआ बालक की गति किस प्रकार की गति है, तो क्या बताना, सरल रेखीय गति, ठीक है। आप लोग देखते हैं ना ऐसे आता है ना, एक ढालू रहता है ना, जैसे मान लीजिए कोई ऐसे बच्चा आ रहा है नीचे सरक रहा है, तो ये आपको सरल रेखीय गति होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए ये तो मैं फर्स्ट हो गया दोस्तों। अब देखिए इसमें सेकंड में कौन सा गति आ जाएगा, देखिए सेकंड में दोस्तों हम लोग ले लेते हैं इसमें वृत्तीय गति का, ठीक है, वृत्तीय गति सर्कुलेटरी Motion. देखिए दोस्तों आपसे वृत्तीय गति का कोई परिभाषा पूछे क्या, तो देखिए वृत्तीय का मतलब इसको हम बताया था ना कि गति में सबसे पहले उसको बर्ड को देखेगा, उसी से आपको परिभाषा बन जाएगा, ठीक है। तो वृत्तीय यानी कि वृत्ताकार, गति यानी Motion, उसका पोजीशन हमेशा बदलाएगा। तो देखिए वृत्तीय गति से जो पूछे कि क्या है, तो दोस्तों क्या बताना है कि जब कोई दोस्तों वस्तु, जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गति करता है तो उसकी गति को वृत्तीय गति कहते हैं। जैसे Example के थ्रू समझिए आप, जैसे दोस्तों मान लीजिए यहाँ पे मैं एक वृत्ताकार पथ ले लेता हूँ और इसमें मान लीजिए कोई बालक या कोई व्यक्ति साइकिल चला रहा है, ठीक है, ऐसे ऐसे घुमा रहा है, तो उसका गति वृत्तीय गति हो जाएगा, ठीक है। आप लोग जानते होंगे कि जैसे सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति, वो भी इसे चंद्रमा देखिए पृथ्वी के चारों ओर घूमता रहता है, तो वृत्ताकार पथ पर घूमता रहता है, तो वृत्तीय गति कहला जाता है, ठीक है, समझे ना बात को। तो ये हमारा वृत्तीय गति हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गति करता है, यानी वृत्ताकार रास्ता रहेगा उसका, पथ पर गति करता है करता है तो उसकी गति को क्या कहते हैं दोस्तों, वृत्तीय गति। तो उसकी गति वृत्तीय गति कहलाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे Example हम लोग ले लेते हैं, ठीक है। तो Example भाई हमारा क्या आ जाएगा, देखिए दोस्तों, देखिए सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति भी बोल सकते हैं इसमें, ठीक है। इसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, वो एकदम वृत्ताकार जैसा रहेगा, एकदम ना तो टेढ़ा मेढ़ा, ये हो जाएगा। कॉमा दोस्तों एक और बोल सकते हैं दोस्तों, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, चंद्रमा की गति, ये जो गति है ना, ये दोस्तों आपको कौन सा गति का उदाहरण है, आपको वृत्तीय गति का उदाहरण। आपसे कोई सवाल पूछ दे कि सूर्य के चारों ग्रहों की गति कौन सा गति का उदाहरण है, तो क्या बताना है, वृत्तीय गति बताना है, ठीक है। तो इस तरह से Example बता देता हूँ ताकि आप समझ सकते हैं। परिभाषा मेन याद है, परिभाषा से आपको Example कुछ अपने मन से ही बना सकते हैं, ठीक है। तो ये वृत्तीय गति हमारा हो गया। अब दोस्तों थर्ड में हमारा आ जाएगा दोस्तों, इसमें वृत्तीय गति हो जाएगा ना। अब दोस्तों इसमें हमारा आ जाएगा दोस्तों दोलनी गति, दोलनी ऑसिलेटरी Motion इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ऑसिलेटरी Motion या दोलनी गति, देखिए दोलनी दोलन, देखिए इसको मैंने बोला था ना बर्ड से समझ, दोलनी यानी दोलन, दोलन का मतलब डोलना। तो दोलनी गति में क्या होता है ना, कोई वस्तु जो क्या होता है ना, एक निश्चित बिंदु के आगे पीछे या तो ऊपर नीचे घूमेगा, समझे बात को। जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए दोस्तों मैं यहाँ पे घड़ी का पेंडुलम आप लोग देखे होंगे हमेशा, देखते हैं ना, तो यहाँ पे दोस्तों क्या होता है ना, घड़ी का पेंडुलम ऐसे रहता है, और मान लीजिए ये बिंदु है और ये बिंदु, तो क्या करेगा ना दोस्तों कि ये जो घड़ी रहता है ना इसी बिंदु के क्या करता है ना, घूमते रहता है, ठीक है। तो इसी बिंदु मान लीजिए यहाँ पे है, तो दोस्तों मान लीजिए ये पेंडुलम यहाँ जाएगा, फिर दोस्तों पेंडुलम यहाँ जाएगा, यानी कि इसके आगे पीछे इसका घूमते रहता है। देखो घड़ी का पेंडुलम जो नीचे लटका हुआ रहता है, तो हमेशा आगे पीछे डोलन करता रहता है, डोलते रहता है, तो वो दोस्तों दोलनी गति हो गया। आप लोग देखेंगे दोस्तों एक झूला की गति, झूला देखोगे ना, झूला रहता है ना, तो वहां पे देखोगे कि जो बैठने वाला उस पर आगे पीछे करता रहता है, ऊपर नीचे, तो भी दोलनी गति का उदाहरण होता है। दोलनी का मतलब डोलना, ऑसिलेटरी, तो ऑसिलेशन। तो दोलनी में क्या होता है, कोई वस्तु जो रहता है ना एक निश्चित बिंदु के आगे पीछे या तो ऊपर नीचे गति करता है, तो उस वस्तु की गति को दोलनी गति कहते हैं, समझ बात हो। तो हमारे देखिए बर्ड से पकड़ा गया ना परिभाषा, तो इससे मैं आपको बताता हूँ बर्ड को समझिएगा क्या, तो दोलनी तो क्या बोलेंगे दोस्तों, वैसा गति जिसमें कोई वस्तु एक निश्चित बिंदु, निश्चित बिंदु के आगे पीछे, आगे पीछे या क्या बोल सकते हैं ऊपर नीचे, ऊपर नीचे गति करता है, दोलनी गति कहलाता है, ठीक है। समझ गए दोलनी गति क्या हो गया, कोई वस्तु रहेगा ना एक बिंदु के आगे पीछे गति करेगा तो ऊपर नीचे करेगा। अब इसका Example देखिए, बहुत एकदम शानदार Example है। पेंडुलम देखेंगे दोस्तों, घड़ी का जो पेंडुलम नीचे रहता है लटका हुआ, वो देखेंगे तो हमेशा एक बिंदु का ऐसे ऐसे डोलते रहेगा, ऐसे ऐसे होता है ना। तो इसको बोल सकते हैं दोस्तों, इस Example में क्या आप लिखेंगे, पेंडुलम की गति। ऐसे देखें, ऐसे लिखेगा दीवार घड़ी, दीवार घड़ी का पेंडुलम की गति, पेंडुलम, पेंडुलम की गति। एक और Example दोस्तों आप लिख सकते हैं दोस्तों, क्या बोल सकते हैं, झूले की गति। झूला देखे हैं ना, तो वो झूले की गति ही बोल सकते हैं, झूले की गति। देखिए दोस्तों ये हमारा हो गया ना Example में। आइए तो हमारा दोस्तों दोलनी गति का Example हो गया दोस्तों। तीसरा में है ना, देखिए चौथा दोस्तों हमारा इसी में दोस्तों एक आ जाएगा, दोलनी हो गया आवर्त गति। इसमें दोस्तों एक और हमारा गति आ जाएगा आवर्त। ये बहुत सारी गति है, बस वीडियो को अंदर देखते सारा आपको एकदम इंटरेस्टिंग लगेगा आज का क्लास, ठीक है। तो आवर्त गति को देखिए क्या है आवर्त गति, देखिए चौथा आ जाएगा ना। जितना भी दोस्तों गति का टाइप है सारा मैं बता दूंगा, बस वीडियो को देखते हैं। आवर्त गति दोस्तों इसको अंग्रेजी हम लोग क्या बोल सकते हैं, आवर्त का मतलब दोस्तों क्या आता है, रोटेशन। ऐसे देखिए रोटेशन नहीं तो घूर्णन गति हो जाएगा ना। तो आवर्त गति यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपका आ जाएगा सरल, इसे को आप सुने होंगे दोस्तों हार्मोनिक Motion, ठीक है। तो ये हमारा आवर्त गति आ जाएगा। तो ये आवर्त का मतलब दोस्तों होता है, आप पढ़े होंगे आवर्त काल यानी कि समय, जिसे पढ़े होंगे ना आवर्त काल कैसा मतलब समय होता है, सेकंड होता है, तो आवर्त समय से आता है। तो आवर्त गति में क्या होता है ना कि कोई वस्तु क्या होता है ना, एक निश्चित समय अंतराल पर अपना गति को दोहरा देगा। जैसे पहले गति किया है ना, वैसे एक नया ऐसा समय आएगा उस समय फिर अपने गति को दोहराएगा, फिर वो समय आएगा फिर वो अपने समय पर गति को दोहराएगा, यानी कि वो गति को हमेशा दोहराते रहता है एक निश्चित समय अंतराल पर। उस गति को दोस्तों कहते हैं आवर्त गति। जैसा आप सुने होंगे कि हमारा जो पृथ्वी जो होता है सूर्य के चारों तीन सौ कितना दिन, तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटा में पूरा चक्कर लगा लेता है। तो देखिए तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटा में फिर सूर्य के चारों चक्कर लगाता है, लेकिन फिर तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटा तक फिर चक्कर लगाता है, यानी कि बार बार वही गति को दोहराते रहता है तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटा में। तो वो गति आवर्त गति, क्योंकि एक निश्चित समय अंतराल है, दोहरा रहा है बार बार। और दोस्तों एक सुने हुए आप लोग मेला में देखोगे बहुत बड़ा एक झूला होता है, ठीक है, बड़ा वाला वृत्ताकार, तो वो भी क्या होता है ना, एक निश्चित समय अंतराल पर अपने गति को दोहराते रहता है, तो भी आपका क्या हो गया दोस्तों, आवर्त गति हो गया। तो आवर्त गति में मतलब क्या होता है, जिस गति में वस्तु जो होता है ना अपने निश्चित समय अंतराल पर गति को दोहराता हो, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, आवर्त गति। Example बता दिया तो इसको परिभाषा लिख लेते हैं। क्या बोलेंगे, जब कोई वस्तु एक निश्चित समय अंतराल पर अंतराल पर अपने गति को दोहराता हो तो उस वस्तु की गति क्या दोस्तों कहलाता है? आवर्त गति। क्योंकि आवर्त का मतलब होता है समय, यानी कि इस गति, इस गति में समय हमेशा कुछ मेन पॉइंट्स आएगा। तो समय है ना, समय एक निश्चित समय अंतराल पर क्या कर रहा है, अपना गति का दोहरा रहा है ना, निश्चित समय अंतराल पर अपनी गति दोहराता है, तो उस गति को क्या कहते हैं? तो आवर्त गति कहलाता है। अब इसका दोस्तों Example देखिए क्या होगा। Example देखिए दोस्तों, आवर्त गति बहुत ही अच्छा Example है आवर्त गति इसमें। देखिए तो आवर्त गति है, इसका दोस्तों Example क्या है दोस्तों, मैंने बताया ना कि जो पृथ्वी, सूर्य के चारों पृथ्वी का गति, तो दोनों गति का उदाहरण हो गया हमारा, ठीक है। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति, और दोस्तों यहाँ पे बोल सकते हैं वृत्ताकार झूले की गति जो बड़ा रहता है, ये जो गति है ना, ये सब अपने गति को दोहरा देगा एक समय अंतराल पर, ठीक है। तो ये हमारा हो गया दोस्तों, क्या हो गया, आवर्त गति का ये सब उदाहरण हो गया, ठीक है। तो आवर्त गति का दोस्तों यहाँ पे देखिए, आवर्त गति, दोलनी गति, वृत्तीय गति सब देखिए ये हमारा हो गया दोस्तों। अभी दोस्तों यहाँ पे हम लोग ना लगभग चार और गति बचा हुआ है, वो चारों गति को Example बताता हूँ, उसका परिभाषा बताता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो पहले आप इसको नोट कर लीजिए। तो दोस्तों हमारा क्या आ जाएगा अब, क्या है, ठीक है, चौथा पांचवा आ जाएगा ना। तो दोस्तों पांचवा में देखिए हमारा एक आ जाएगा घूर्णन गति, ठीक है, आप लोग सुने होंगे घूर्णन, घूर्णन इसको अंग्रेजी में दोस्तों बोलते हैं रोटेटरी Motion, ठीक है। तो घूर्णन का मतलब मतलब घूमना ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो घूर्णन गति में दोस्तों क्या होता है ना, घूर्णन गति आपको वृत्तीय गति जैसा ही है, लेकिन दोस्तों इसमें क्या होता है ना, इसमें वस्तु जो होता है ना एक निश्चित अक्ष एक्सिस के परितः चारों ओर घूमता है, ठीक है। एक वस्तु क्या होता है, एक निश्चित अक्ष, जैसे मान लीजिए कोई आपका एक्स अक्ष है और उसको दोस्तों चारों ओर मान लीजिए कोई वस्तु आपका ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है, ऐसे ऐसे आपका घूमेगा, तो दोस्तों एक अक्ष के चारों ओर वृत्ताकार पथ पर घूमता है इसमें, ठीक है, बस वही रहता है वृत्तीय गति, लेकिन इसमें एक निश्चित अक्ष आ जाता है, ठीक है, उसमें कोई अक्ष का चर्चा नहीं होता खास, लेकिन इसमें एक अक्ष आ जाता है। तो बोल सकते हैं दोस्तों वैसा गति जिसमें वस्तु एक निश्चित अक्ष के परितः वृत्ताकार पथ पर गति करता, तो वस्तु गति घूर्णन गति कहलाता है। जैसे आप लट्टू को देखो, लट्टू जब ना चाहते होंगे तो, तो लट्टू जब नीचे जब एक, एक एक्सिस रहता है नीचे एक अक्ष, और उसको घूमता रहता है ऐसे ऐसे। आप लोग देखो दोस्तों जो कुम्हार होते हैं जो आपको चकड़ी पर बनाते हैं, कुछ मिट्टी का बर्तन बनाते हैं, तो जो चक्के की गति होता है ना वो भी आपको घूर्णन गति का होता है। अब पंखा देखोगे ऊपर आपको घर में रहता है, और पंखा जो गति है ना वो भी घूर्णन गति, क्योंकि भी एक एक्सिस रहता है उसको नीचे अक्ष नीचे गुजरता है ऊर्ध्वाधर रेखा से, तो भी घूमता रहता है वृत्ताकार पथ पर, तो भी आपका हो गया घूर्णन गति, ठीक है। तो इसे भी Example को ध्यान में रखें आप, ऑब्जेक्टिव सवाल इसी से आएगा। तो क्या बोल सकते हैं, जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु एक निश्चित अक्ष, जब कोई वस्तु एक निश्चित अक्ष के परितः यानी चारों ओर वृत्ताकार पथ पर गति करता है, वृत्ताकार पथ पर गति करता है तो उसकी गति घूर्णन गति कहलाता है। घूर्णन का मतलब रोटेटरी मोशन, सो घूर्णन गति का है। Example दोस्तों आप यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। Example आप लोग यहाँ पे क्या ले सकते हैं दोस्तों, लट्टू की गति ले सकते हैं, ठीक है। लट्टू की गति देखिए ये हमारा घूर्णन गति का उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों देखिए बोल सकते हैं क्या, वृत्ताकार चाक की गति, जो कुम्हार वहां पे मिट्टी के बर्तन बनाते हैं तो वो भी जो चौक होता है ना वो गति करता रहता है ना, वो भी घूर्णन। तो दोस्तों हमारा इसका Example क्या है, लट्टू की गति कैसा गति, घूर्णन गति का उदाहरण है। और दोस्तों एक वृत्ताकार जो चाक है ना, इसका जो गति भी ये भी क्या है गति आपका घूर्णन गति होती है। क्योंकि वृत्ताकार चाक में देखते होंगे कि एक निश्चित अक्ष रहता होगा और उसके चारों ओर आपका जो चाक रहता है वो घूमते रहता होता है। चलिए ये तो हमारा हो गया दोस्तों। अब आ गया, अब इसके बाद पांचवा का दोस्तों छठा जाएगा। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट छठा, देखिए एक विमीय गति, ये आपको दोस्तों बीमा के अनुसार होता है, ठीक है। एक विमीय गति, वन डायमेंशनल मोशन, तो अभी एक विमीय गति हमारा आ जाएगा। अब भाई इसका परिभाषा क्या Example का देखिए, तो इसका मैंने बोला था कि कई बार परिभाषा उसको शब्द से देखिए, तो एक बीमीय, एक बीमीय का मतलब होता है एक बीमा यानी वन डायमेंशनल, और गति का मतलब होता है किसी भी वस्तु का स्थिति परिवर्तन। तो दोस्तों इसका यानी कि बोल सकते हैं कि जब कोई वस्तु का स्थिति एक, एक दिशा में परिवर्तन होता है तो उसको क्या बोल सकते हैं हम लोग, एक विमीय गति। यानी बोल सकते हैं कि जब कोई वस्तु की स्थिति, जब कोई वस्तु की स्थिति एक दिशा में परिवर्तन होती है तो उसको एक विमीय गति बोलते हैं। और द्विविमीय पूछेगा तो दोस्तों जब कोई वस्तु की स्थिति दो दिशा में परिवर्तन तो द्विविमीय, और त्रिविमीय पूछेगा तो जब कोई वस्तु की स्थिति तीन दिशा में बदलता हो तो त्रिविमीय गति, यानी बोल सकते हैं वो त्रिविमीय अंतरिक्ष में गति करता है। तो एक विमीय में सिंपल है, गति जो होता है ना वस्तु का पोजीशन एक दिशा में परिवर्तन हो जाता है। जैसे आप लोग देखते होंगे तो सड़क पर जो कार चलता है वो सीधा जाते रहता है, मान लीजिए कोई दिशा में जा रहा है पूर्व या पश्चिम में, तो उसका हमेशा पोजीशन बदलते जाता है एक ही दिशा में, होता ना। तो वन डायमेंशनल मोशन का ही Example है, ठीक है। तो इसका परिभाषा क्या बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, जब कोई, जब कोई वस्तु की स्थिति केवल केवल एक दिशा में परिवर्तन होती है तो उस वस्तु की गति, आपसे भी सवाल ऐसे जा सकता है ऑब्जेक्टिव में, तो उस वस्तु की गति क्या होती है दोस्तों, एक विमीय गति कहलाती है। यानी कि वो एक अक्ष में गति करेगा तो एक अक्ष या तो वाई तो वाई, जेड तो जेड, ठीक है, बदलाएगा तो एक ही बदलाएगा उसका, ऐसा नहीं कि एक से जिसमें गति कर तो उसका वाई बदला जाएगा जेड नहीं कहलाता है, ठीक है। अब जैसे Example मैं देता हूँ आपको सहूलियत होगी समझने में। Example दोस्तों बोल सकते हैं क्या, सड़क पर कार की गति या समतल पर कार की गति, ये सब जो गति है ना ये एक विमीय गति का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। इसमें दोस्तों हमारा सेकंड नंबर छठा के बाद सातवां आ जाएगा ना, सातवां दोस्तों आ जाएगा दोस्तों द्विविमीय गति। इसको भी आसानी से समझ सकते हो, द्विविमीय का मतलब दो दिशा में, तो इसमें जो वस्तु की टू डायमेंशनल motion में वस्तु का जो पोजीशन होगा ना दो दिशा में बदलेगा, या तो एक्स या तो एक्स वाई या तो वाई जेड या तो जेड एक्स, ठीक है। जैसे दोस्तों इसमें क्या होता है, जो ग्रह जो होते हैं ना, ग्रह जो गति करते हैं ना दोस्तों, वो द्विमीय गति का ही उदाहरण है, तो याद रखिएगा, नोटिस करिएगा, ऑब्जेक्टिव में आएगा। ग्रहों की जो गति होता है ना वो द्विविमीय गति का उदाहरण होता है, क्योंकि उसका जो क्या होता है एक्स और वाई दोनों बदला जाता है, ठीक है, एक्स अक्ष और वाई दोनों बदलते रहता है। तो बोल सकते हैं दोस्तों कि जब, बोल सकते हैं क्या दोस्तों, जब कोई वस्तु की गति या बस जब दोस्तों बोल सकते हैं जब कोई वस्तु की दिशा, ठीक है दोस्तों, जब कोई वस्तु की है ऐसा गति, यहाँ ऐसा ना हो जाएगा, जब कोई वस्तु की, जब कोई वस्तु की स्थिति दो दिशाओं में बदलती है तो वह द्विविमीय गति कहलाता है, ठीक है, द्विविमीय गति कहलाती है। ये मैं आपको परिभाषा दोस्तों लिखा दे रहा हूँ ताकि कुछ बच्चे लिख लेंगे, ऐसा समझा भी दे रहा हूँ, परिभाषा लिख भी सकते हैं, ठीक है, समझ आइएगा। तो इसका दोस्तों Example मैंने क्या बताया था जो इंपॉर्टेंट हमारे लिए, ग्रहों की गति, ठीक है, ग्रहों की गति, ग्रहों की जो गति होता है ना, प्लैनेट्स का motion, motion ऑफ प्लैनेट्स, वो होता है द्विविमीय गति का उदाहरण होता है। अब भाई त्रिविमीय में आ जाते हैं हम लोग, आठवां नंबर, आठवां दोस्तों क्या होता है, त्रिविमीय गति। तो दोस्तों ये जो गति जो होता है ना त्रिविमीय गति, इसमें कोई वस्तु अंतरिक्ष में गति करता है। अंतरिक्ष में जैसे आप देखोगे पक्षी चिड़िया जो लोग उड़ते होंगे तो वो अंतरिक्ष में होता है, तो उनका जो एक्स वाई जेड तीनों हम लोग लेते हैं, थ्री डायमेंशनल लेते हैं उसको, तो वो गति जो होता है ना वो त्रिविमीय गति का उदाहरण होता है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जब कोई वस्तु या कण अंतरिक्ष में गति करता है या आकाश में गति करता है तो वह त्रिविमीय गति कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? त्रिविमीय गति कहलाता है। अब इसका दोस्तों Example क्या आ जाएगा हमारा, इसका दोस्तों आपका Example में आ जाएगा दोस्तों, बोल सकते हैं आकाश में पक्षियों की गति। दोस्तों इसी में दोस्तों एक तरह क्या आता है वो यादृच्छिक गति पढ़ना मिलेगा, यादृच्छिक गति। तो यादृच्छिक गति में क्या होता है ना, वस्तु कभी तो यहाँ में कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा, तो ये मच्छर को देखेंगे, मच्छर लोग मक्खी लोग को देखते हो तो इसमें क्या कहता है, कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा इधर, तो अलग अलग जाता है। तो वो गति जो होता है ना यादृच्छिक गति होता है, आपको पता नहीं चलेगा कोई इधर जाएगा, उसका दिशा ही निश्चित नहीं रहता, तो वो यादृच्छिक गति होता है। मैं आपको सारा समझा दूँ दोस्तों गति से रिलेटेड सारा पॉइंट्स बता दिया हूँ motion in one shot इस वीडियो में। आपको यदि देख लेंगे वीडियो तो आपको motion से कोई सवाल आएगा तो काफी हद तक आप बना सकते हैं, क्योंकि जितना ही motion का टाइप है सारा मैं आपको बता दिया हूँ अपने स्तर से, ताकि आप सीख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज तक के लिए बस इतना ही। वीडियो हमारा कैसा लगा वीडियो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसमें तो कुछ जाना ही नहीं, आपको बस एक बटन तो दबाना है, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में फ्रेंड्स बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि जितने इंपॉर्टेंट और लेटेस्ट वीडियो होंगे आप सामने पहले पहुंचते रहेंगे। और दोस्तों मैं अंत में यही कहूँगा कि मैंने अपनी ईमानदारी से आपके सामने वीडियो बना आपको कुछ सिखाया हूँ, तो आपको कुछ कर्तव्य बनता है कि इस वीडियो को शेयर करिए, ताकि जो बच्चे अनजाने नहीं जानते उनके पास वीडियो पहुँचे तो कुछ जाने। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर सकते हैं, मैं भी वहाँ भी तो आपको शॉर्ट वीडियो के माध्यम से कुछ सिखाता हूँ, तो वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।